करते हैं आपकी worksheet नंबर 16, ये आपकी एसएसटी की worksheet है। तो पहले इसे आप लोग अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम आप लोग लिख लेंगे, क्लास और सब्जेक्ट भी डाल देंगे। आज हम क्या पढ़ेंगे, ग्राम सभा के बारे में पढ़ेंगे कि ग्राम सभा क्या होती है, किसे कहा जाता है। तो देखिए इस तरह का सीन आपने अक्सर पुराने ज़माने की मूवीज़ वगैरह में ज़रूर देखा होगा, या फिर ख़ास तौर से उस मूवी में जिसमें कोई भी गांव की बात हुई हो, उस मूवी में तो आपने ज़रूर देखा होगा कि इस तरह से कोई पीपल वगैरह का पेड़ होता है बड़ा सा, उसके चारों तरफ मिट्टी का एक चट्टा टाइप का चबूतरा बना हुआ होता है। हम्म, उस चबूतरे पे पांच लोग बैठते हैं जिसे हम लोग पंच कहते हैं ना, और उनका एक मुखिया होता है जिसे हम सरपंच कहते हैं, जो सबसे ज़्यादा एज्ड और सबसे ज़्यादा एक्सपीरियंसफुल होता है, है ना। और उसके अलावा बाकी सारे गांव के लोग इसी तरह से खड़े होते हैं, कभी कदार लोग बैठे हुए भी होते हैं, और जिनके ख़िलाफ़ या जिनके हक़ में फ़ैसला होना होता है, एक इस तरफ और एक इस तरफ खड़ा होता है, है ना। तो ये चीज़ आपने देखी होगी, अब मैंने आपको बताया है तो अब मैं उम्मीद करती हूँ आपके सामने इमेज भी बन गई होगी कि किस तरह से होगा। चलिए तो शुरू करते हैं हम लोग पढ़ना के बाद। Gram Sabha is a meeting of all adults who live in the area covered by the Gram Panchayat. यानी कि ग्राम सभा उन सारे नौजवान लोगों की मीटिंग है जो ग्राम पंचायत के एक एरिया में आते हैं। This could be only one village और फ्यू विलेजेस, यानी या तो ये एक गांव का होता है या कुछ गांव का मिला के होता है। इन सम स्टेट, कुछ राज्यों में ऐसा होता है, a village meeting is held for each villages, यानी कि क्या होता है कि हर विलेज के लिए यानी हर गांव के लिए अलग-अलग मीटिंग होती है। Anyone who is 18 years old और more and who has the right to vote it is a member of the Gram Sabha. यानी जो इंसान 18 साल से ज़्यादा का होता है, ठीक है, और उसने एक बार वोट दिया हुआ हो, वो जो है ग्राम सभा का मेंबर बन सकता है। लेकिन इसका सबसे इम्पॉर्टेंट वो जो है ना, वो ये है कि उस इंसान को उस जगह पे रहने वाला भी होना चाहिए, क्योंकि देखिए जब तक मैं उस जगह को नहीं जानूंगी उसके प्रॉब्लम्स को कैसे समझूंगी, है ना। अगर मैं उस जगह को जानती हूँ तभी तो मैं उसकी प्रॉब्लम्स को समझूंगी, तो इसलिए मुझे उस जगह के रहने वाला भी होना ज़रूरी है। इसके अलावा यहाँ देखिए क्या लिखा है, the Gram Sabha is a key factor in making the Gram Panchayat play its role and be responsible. यानी कि ग्राम सभा जो है वो ये काम करती है कि ग्राम पंचायत जो है वो अपना जो रोल उसको दिया गया है, यानी जो काम उसको दिया गया है वो पूरी तरह से कर रही है, यानी पूरी जिम्मेदारी से उस काम को कर रही है या नहीं, इस चीज़ को वो देखती है। It is the place where all plans for the work of the Gram Panchayat are placed before the people.
यानी कि यानी वहाँ पे ये भी देखते हैं कि एक जगह बनाई जाती है जहाँ पे सारे लोग आके बात करते हैं, तो वो ये भी देखते हैं कि हम क्या ऐसा काम जो ग्राम पंचायत ने अपने सर पे लिया था कि भाई ग्राम पंचायत क्यों बनाई गई कि हमारे गांव का डेवलपमेंट हो, वहाँ पे कानून व्यवस्था अच्छी हो, सड़क ये सब चीज़ें भी अच्छी हो, है ना, कोई बुराई ना हो, कोई बदतमीज़ियाँ ना हो, उस चीज़ का ध्यान रख लें। तो यहाँ पे ये देखते हैं कि वो भी ये देखते हैं कि क्या ये अपना काम पूरी तरह ईमानदारी से कर रहे हैं जिससे हमारे उसको डेवलपमेंट हो। देखिए यहाँ लिखा है the Gram Sabha prevent the panchayat for doing wrong thing like, यानी अब देखिए उसने क्या बोला कि ग्राम सभा जो है वो इस चीज़ का भी ख्याल रखती है कि पंचायत कोई गलत काम ना करे, लाइक जैसे कि मिस यूजिंग मनी, यानी पैसों का गलत इस्तेमाल करना, या फेवरिंग सर्टेन पीपल, यानी कुछ लोगों का फेवर करना कि भाई तुम मेरे फेवर में हो। It's play an important role in keeping an eyes of the elected representative and in make, uh, making them responsible to the person who elected them. यानी वो इस चीज़ का भी ख्याल रखती है कि जिन लोगों के साथ यहाँ पे इलेक्शन किए जा रहे हैं, जिनको हमने अपने साथ अपना प्रतिनिधि चुना इलेक्शन करके, जिनको हमने जिताया वोट दे के, क्या वो जो उन्होंने वादे किए थे, जो उनका काम उनकी ज़िम्मेदारी में आया है, वो पूरी तरह से कर भी रहे हैं या नहीं। अब एग्जाम्पल के तौर पे आपने, मैंने आपसे कहा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया। मैंने आपसे कहा कि आप मेरे चैनल के लिंक को आगे शेयर करें ताकि और लोग भी मेरी वीडियोस देखें, आपने वो भी किया। लेकिन अब आपका फ़र्ज़ भी तो बनता है ना कि आप मेरे चैनल को विज़िट करके चेक तो करें कि मैम ने कहा तो था कि भाई आप इसको कर लो, मैं आपका वो करूँगी, मतलब मैं आपको वीडियो दूँगी। तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया, मेरे चैनल के लिंक को आगे शेयर भी कर दिया, लेकिन क्या आपने ये पलट के चेक करा कि मैम वीडियो बना भी रही है या बस मैम ने चुपचाप ऐसे ही हमसे सब्सक्राइब करा लिया है? तो ये भी तो आपका रोल है ना, मतलब आपने ध्यान देना है कि मैम को हमने सब्सक्राइब करा है तो मैम अच्छा पढ़ा भी रही है या नहीं और वीडियो डाल भी रही है कि नहीं। हम्म, सेम इसी तरह से ग्राम सभा जो है वो ये बात को ध्यान में रखती है कि हमने जिसको इलेक्शन से वोट दे के जिताया वो अपना काम पूरी ईमानदारी से कर भी रहा है कि नहीं। ठीक है, इन सम स्टेट्स, कुछ जगहों पे, कुछ राज्यों में Gram Sabha form committee like construction and development committees. ठीक है, यानी कि जो ग्र-, ग्राम सभा की कमेटी है उसको कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट कमेटीज़ के नाम से भी जाना जाता है। मतलब क्या कि रोड अच्छी हो, रोडों का निर्माण करना, रोड के किनारे पेड़ लगाना ताकि अच्छा हरा भरा रहे। इसके अलावा पानी और होटल वगैरह का इंतज़ाम करना कि भाई अगर कोई यहाँ से लंबे रोड पे जा रहा है तो वो खाना वाना खा ले आराम से, है ना। अपने गांव को मेंटेन करना कि भाई हमारे गांव में अंदर, अ, मतलब शहर से हमारे गांव को जोड़ा जाए, है ना। शहर से आने वाला एक रास्ता हमारे गांव के अंदर कटना चाहिए सीधा, ताकि हमारे गांव को भी लोग जानें। हम्म, इसके अलावा हमारे गांव में स्कूल और कॉलेज और दवाई घर, ये सारी चीज़ें भी अच्छी सी होनी चाहिए, हॉस्पिटल्स वगैरह इनकी फैसिलिटी भी होनी चाहिए। तो ये कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट के काम करते हैं। कंस्ट्रक्शन माने होता है बनाना और डेवलपमेंट होना होता है उसको तरक्की देना, है ना, कि हम भी आगे निकले, हम भी अपने गांव को कुछ हद तक शहरों के करीब लेके आए। These committee including some member of Gram Sabha and Some form the Gram Panchayat who work together to carry out specific task. यानी इसमें कुछ मेंबर्स होते हैं लोक ग्राम सभा के और कुछ मेंबर होते हैं ग्राम पंचायत के, जो सब साथ में मिल के काम करते हैं। और इनका काम क्या होता है मेनली कि हम अपने गाँव को तरक्की दें, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ लिखा आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। अब आपको क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है what is the Gram Sabha, Gram Sabha क्या है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं कि the Gram Sabha is a meeting of all adult who live in the area covered by a Gram Panchayat. यानी कि ग्राम सभा जो है ऐसे लोगों की मीटिंग है जो उस ग्राम पंचायत के क्षेत्र में रहते हैं, मतलब उस गांव में रहें जहाँ जो ग्राम पंचायत के अंडर में आता है, ठीक है। वही लोग सारे मिलके यहाँ पे ग्राम सभा बनाते हैं जिसमें वो लोग जानते हैं कि कौन क्या करता है और कैसे काम हो रहा है। हम्म, ये हमने अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है, आप लोग देख लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। का दूसरा क्वेश्चन है who can be a member of Gram Sabha, यानी ग्राम सभा का सदस्य कौन हो सकता है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं anyone who is 18 plus, यानी 18 ईयर्स ओल्ड और मोर देन, यानी उससे ज़्यादा का होगा, वो यहाँ पे वोट देने का जिसको अधिकार है वही ग्राम सभा का मेंबर बन सकता है, ठीक है। Anyone who is 18 years old और more and who has the right to vote a meeting of the Gram Sabha, ठीक है, यानी कि वही आपका ग्राम सभा का मेंबर बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन है, what is the role of Gram Sabha, यानी ग्राम सभा का क्या रोल है, ग्राम सभा क्या रोल प्ले करता है। चलिए इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर आप यहाँ से लिख सकते हैं, it's play an important role in keeping an eye on the elected representative and it making them responsible to the person who elected them, यानी कि वो उनके ऊपर नज़रें रखते हैं कि जिनको हमने जिताया है वो सही काम कर रहे हैं या नहीं। हमने अपने कीमती वोट दे के किसी एक कैंडिडेट को जिताया है ना, तो क्या वो कैंडिडेट अपना वो सारा काम कर रहा है जो उसको करना चाहिए। ये आपकी जो लोकसभा है वो इस चीज़ का, वो सॉरी ग्राम सभा जो है वो इस चीज़ का ध्यान रखती है। तो इस तरह से आपकी worksheet यहाँ कंप्लीट होती है। आज की वीडियो को अपने यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.